और जब भी आप पढ़ते पढ़ते आपको मन नहीं लगे तो बस आप यह सोचे कि अगर मान लीजे मेरा सेलेक्शन हो जाएगा तो मेरे ममी पापा के चेहरे पर कैसी एसमाइल आएगी बस यह सब सोच कि आप पढ़िए देखे आपको कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपको क्लियर कर चुका है और आप लोग का ग्याम 17 अगस्त को होनी है इसलिए मैं आप लोग के साथ मैं वीडियो नहीं ला रहा था ताकि मैं आप लोगों डिस्टब नहीं करना चाह रहा था ताकि आप जी जान से पढ़े और यह एक्जाम को क्लियर करें बट बहुत सारे सारे प्रोब्लमों का मैं मेसेज देख रहा था तो मैं क्यों न सोचा कि यह वीडियो के मादेव से आपके प्रोब्लम को मैं दूर करूं क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट का बहुत सारा कोचन ते कोई पूछ रहा था सर मुझे पढ़ने में मन नहीं लग रहा मैं क्या कर हुँ तो कियों दरा सुर मेरा तयारी तो अच्छी है बट मुझे बहुत डर लग रहा कि मेरा सेलेक्ष्यों का इस विडियों में देंगा और इस वीडियों यह बताऊंगे कि लास्ट आपको 25 डिशेवं डे आप कैसे करें ताकि आपको यह एकजाम किलियर हो सके मैंने कैसे दूँगा इससे पहले जो जो स्टुडेस चैनल में फाइस टाइम विजिट कियें कि रिपयाइस चैनल को लाइक कर ले सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि मैं जितना भी वीडियो लाओं आपके पस नोटिपी किसांद जा सके ऐसे तो मैं सोच रहा था ये वीडियो वीडियो मैं ना लाओं और आप लोग एक्जाम तक मैं आप लोगों डिश्टब ना करू बट आप लोगों का प्रोब्लम देखे मुझे ये वीडियो लाना पड़ रहा है बहु सारे स्टुडेंट पूछ रहे थे सर मेरा मार्क्स नह किसे तयार करे मेद किसे तयार करे सारे स्टुडेंट नहीं क्या उसका सेलेक्शन हो अगा या नहीं होता हूं तो मैं इसी रिलेटिट में आप लोगो बताना चाहता हूँ आपको शत्रह गत से आपका ऎक्जाम अस्टाइब होना मतलभ आपके हाथ में only 25 to 27 days है तो आप 27 days के study कैसे करें ताकि आपका selection जरूर हो और जो एक बात जो student बोल रहे थे कि सर मुझे डर लग रहा मेरा selection होगा कि नहीं होगा तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि डर उसी student student को लगता जो त्यारी किया है जिसका selection होना उसी student को ढर लगता है जो त्यारी funded बिसका इसी तरह मैं बहुत डरता था अब्रत्व मैंने एक्जाम दिया और किलिए आज मैं इस पोष्ट पर का रहा थो तो समझ जाएगी जिसको डर लग रहा है मतलब उसका सेलेक्शन जरूर होगा और आप लोग चिंता ना करें बस आप अपनी और से महनत करते जाए बागी आप ब्वाण के ऄब राव में छोड़ दीजिये आपका स्यलेक्शन होगा यह नहीं होगा तो मैं और पूछ रहे तैसे सरा मेरा आप मांक逼 नहीं बढ़ रहा तो लिए बढने का मेल रीजन यह होता कि आपका सञत कमांड नहीं है आपको मैं का सय अफिशय दीजिए आपका से मार्क्स ही आएगा तो आप पहले सलेवस पर कमांड कीजिए तो ही आपका मार्क्स बढ़ेगा तो मैं आप लोगों की बताना चाहता हूं को चलिए आपको जितने दे बच गया जो हो गया उसे भूल जाए जितना डे आपको पास बचा उस पर फोकस कीजिए मान लीजिए आपके पास 27 एंग डेत का बचा है तो आप 27 दे जियारे केसे करें जैसे मांने तीयारी किया था आपको भी मैं बताता हूं कि 27 आप यह 27 बस आप रिविजन पर ध्यान दे एबरी डे आप एक सेट जरूर मारे प्रिवियस येर का एक सेट मारे और जितना टाइम बचे आप प्रिविजन पे ध्यान दे अभी कोई कोर्स नहीं करना कोई यूटूब से नहीं पढ़ना है क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट को मैं यह देखता हूं कि यूटूब खोल लिए और यूटूब पे जो पढ़ार आप उसे पढ़ ले जा रहे और पढ़ते जा रहे और आपक कि बहुत सारे teacher को मैंने देखा कि जो स्टुडेंट में नहीं पर भ्यू के कारन वह पढ़ाते जा रहा है और आप पढ़ते जा रहे हैं और अपने टाइम को लिए और स्टूब स्टूपिक पर प्रोब्लम हो रहा है जैसे पर्सेंटेश चेप्टर में आपको प्रोब्लम हो रहा तो आप मदगन्ना वाले मैत सर्च मारके उसे पढ़ें और अपना प्रोब्लम किलियर करें यह नहीं पढ़ेगी जो यूटूब पढ़ा रहा आज एक वीडियो परसेंटेज का पढ़ा दिया परसुष पढ़ा दिया तो इसे पढ़ने से आपका सिफ टाइम अस्पेंड होगा और आपका सेलेक्शन नहीं होगा इसलिए आप यूटूब पे कैसे पढ़ें उसका मैं सही तरीका बताना चाहता हूं आप पह सेलेक्शन जरूर होगा तो लाश्ट ये 27 डे में आप यहीं कीजिए पहले तो आपको एवरी डे एक प्रिवियस यह सेट मारिए मारने को बाद जितना टाइम बचा है आप जितना स्लेवस आप कवर कियें अभी तक सारा स्लेवस का आप रिविजन कीजिए ओनली रिविज में कुछ नहीं करना है पस एक प्रिवियस यह सेट मानना है और रिविजन करना है उसके अलावा आप कुछ मत किजिए देखिए आपका सेलेक्शन जरूर होगा और कुछ कुछ टोपिक जैसे में आपको प्रोब्लम होता था आप को ही कि जा यूटूब पे जाए यूटू जो पढ़ाना आप उससे पढ़िए यह नहीं पढ़िए जो आपको जरूरत है वह पढ़िए क्योंकि आप लोग जानते हैं कि आज का टाइम में आज का यूग में टाइम बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है इसलिए आप टाइम को बरवात ना करें आपको जो जरूरत है पढ़िए और इसी तरह 20 से 50 दिन आप स्टेडी किजिए देखिए आपका सेलेक्शन जरूर होगा भगवान की दया से जरूर होगा और आपकी महनत जरूर रंग लाएगी और एक एक दो स्टुटेंट का मैं यह भी सोच रहा दा सार मुझे पढ़ने में मन नहीं लगता है आप जब सोच लिए कि मुझे एक्जाम क्लियर करना है तो उसके लिए आपको मोडिवेशन की जरूरत खुद पैदा करना हो कोई आपके अंदर मोडिवेशन नहीं देगा आप यह सोचिए कि मैं एक्जाम को त्यारी क्यों कर रहा है मुझे नोकरी क्यों चाहिए तो ही आपके पापा ममी महनत करके आपको पढ़ा रहा है तो यह सब देखे और आपनी पापा का महनत को देखे तो आपको खुद भे खुद मोडिवेशन हो जागा आपको किसी मोडिवेट चैनल को देखने की जरूरत नहीं है कोई संदेव महसरी को देखने की जरूरत नहीं बस बस आप अपने में मोटिवेजन की खोजिए कि मैं ये तयारी क्यूं कर रहा हूं और जब भी आप पढ़ते पढ़ते आपको मन नहीं लगे तो बस आप ये सोचे कि अगर मान लीजे मेरा सेलेक्षन हो जाएगा तो मेरे ममी पापा के चेहरे पर कैसी एसमाइल आईगी बस ये सब सोच कि आप पढ़िए देखे आपको कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपको पढ़ने में मन नहीं लगेगा मान लीजे मैं पढ़ने बैटता पढ़ते बैटता ठक आप ममी पापा का स्माइल को देखिए उस समय आपके ममी पापा पर आपके ओपर कितना गर्व होगा इस चीज को फिल कीजिए तो आप देखिए अब उससे दस गुना जारा एनरजी से फिर आप पढ़ने लगिएगा बस आप लोगों से ये बोलना चाहता हूं कि जो मोट वियुक तो तुल्य सकता आपका बेटा बेरजगार है ये है वह है इसलिए आप मोडिовेसर्ट में खुद खुद की आपको क्यों पढ़ना है किस लिए पढ़ना है मुना के खुसी के लिए कि ये पढ़ना होई यह आप सोचे कि मैं अपने ममी पापा के लिए पढ़ रहा हूं ताकि मेरे ममी पापा भी मेरे नाम से घर महचुज करे कि मेरा बेटा सरकारी जोग किलियर किया है तो देखिए आपको उससे दस गुना ज्यादा से आपका एनरजी आएगा और आप अच्छा से पढ़िएगा तो मैं तो सुच रहा था कि वीडियो ना बनाओ बट आप लोगों के मेसेज के वज़ा से मैं ये वीडियो बना रहा हूं और मैं चाहता हूं अधिक सदिक आपको मोटिवेट करूं ताकि आप 20 से 25 दिन बस आप ध्यान से पढ़े और ये एक्जाम किलियर करे ताकि मैं भी चाहूँगा कि मेरे स्टुडेंट जो मेरे फोलोवर है वह एक्जाम किलियर किया और मुझे बेलांस करने में बहुत ही खुशी होगा कि मेरे फोलोवर ने एक्जाम किलियर किया अगर आपको कोई भी प्रोब्लम हो कोई भी समस्य हो तो आप मेरे वाटसप नमर जो की डिस बस यह चाहता हूं कि आप बस यह 27 दिन आप अच्छे से पढ़िए जैसे मैं बोला जितना चीज आप पढ़ें उसी का रिविजन कीजिए और आपको कुछ नहीं करना आपका सेलेक्शन में 100% बोलता हूं देती मैं मैं जब से जोइन किया हूं तो मैं ट्रेन में कहीं भी जाता हूं कोई भी टिकट इने कटाता हूं वो सपास से इदर से घुमते रहता हूं कोई प्रोबलम नहीं होती है और जोब करने में बहुत मज़ा आता है इसलिए आप आईये तो सही और एक्जाम के लिएर कि करते हैं बट आप लोग प्लीज प्लीज आप ध्यान दीजिए पढ़ने में बस आपका पास 27 डे बचा है आप 27 जितना अधिक से अधिक हो सके आप पढ़िए चाहें 6 गंडा से ज्यादा आप मत सोईए क्योंकि बहुत सारे तो दिन पर सोने में टाइम बरवाद कर देते बस आपको 6 आवर ही सोना है और जितना हो सके आप पढ़ने में ध्यान दीजिए और मैं जो बताये हो उसे आप फोलोगे जब भी आप पढ़ने में ध्यान ना लगे तो आप अपनी आख बंद कीजिए और अपनी ममी पापा के बारे में सोची कि कोई पोस्टमेंड आपका मोटिवेशन यही सबसे बड़ा मोटिवेशन होगा कि आपके पापा आपके जोइनिंग लेटर को खोले और रिसीब करें इसलिए आप अच्छा पढ़े और आप सेलेक्शन जरूर पाए मैं आपसे मिलने के लिए रेडी हूँ आप आईए और आपसे मैं मिलेंगा जरूर छलिए धनिवाद बहुत होगी और भी कोई प्रोब्लम हो तो मुझे मेसेज कीज जिएगा आपके विडियो के थूरू को यहको है तुप कर दूँगा कश कोई मेसेज जो को मेरा इस्टागराम नाइडी पर या वाट्सप पर मेसेज कर सकते चलिए मिलते हैं नेक्श आरी अची हो